गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में जितने भी हम प्रश्न देंगे पूरे के पूरे डिटेल में और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में। अगर आप किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, इसीलिए इसको शुरू से लेकर लास्ट तक अवश्य देखिएगा। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप वहाँ से आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। ओके दोस्तों, अब हम देखेंगे आज के वीडियो का पहला प्रश्न। चीन ने चीन ने बांग्लादेश को ढाका से निर्यात करने के लिए कितने प्रतिशत उत्पादों के टैरिफ में छूट प्रदान की? तो छूट प्रदान की गई ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सत्तानवे परसेंट बांग्लादेश के उत्पादों में छूट प्रदान की गई। यानी कि दोस्तों अगर बांग्लादेश अपना कोई सा भी उत्पाद भेजता है जो लिस्टेड होगा चीन के अंदर में, तो उस पर से कोई सा भी सीमा शुल्क नहीं लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए एक द्विपक्षीय वार्ता हुई थी चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के बीच में और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना के बीच में दोस्तों, और एक महीने के बाद यह निर्णय लिया गया है, यानी कि चीन ने दोस्तों टैरिफ में छूट दी है। ठीक है, अब कितने प्रोडक्ट हैं ये? तो दोस्तों बांग्लादेश के ये आठ हज़ार दो सौ छप्पन प्रोडक्ट हैं। ठीक है, इन पर छूट देगी चीन सरकार। लेकिन प्रेजेंट टाइम पर कितने प्रोडक्ट पर छूट दे रही है चीन सरकार? तो तीन हजार पंचानवे प्रोडक्ट पर दोस्तों। अब देखिए जो निर्णय है कब से लागू हो जाएगा दोस्तों, ये निर्णय लागू हो जाएगा अगले महीने के नहीं, एक जुलाई से निर्णय लागू हो जाएगा, यानी कि छूट मिलने लगेगी पूरे प्रोडक्ट पे, यानी कि आठ हजार दो सौ छप्पन प्रोडक्ट्स पर। ओके, अब हम देखेंगे दोस्तों किसके बारे में, तो बांग्लादेश के बारे में। मुझे परीक्षा दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है। जो बांग्लादेश है इसकी राजधानी क्या है? तो इसकी राजधानी है ढाका। इसके प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, प्रेसिडेंट हैं अब्दुल हामिद तथा इसकी मुद्रा कौन सी चलती है? तो टका चलती है। ओके, अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं दो नंबर के लिए। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए? दोस्तों ये बन गए ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जेफ बेजोस। दोस्तों ये बहुत पहले से ही दुनिया के अमीर व्यक्ति हैं और ये हैं कौन दोस्तों? तो ये अमेज़न के मालिक हैं और उसके संस्थापक हैं। ओके दोस्तों, अब देखिए आपको इमेज में देख रहा हूँ कि मुकेश अंबानी, तो इनको हमने क्यों लिया? तो ये ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार दुनिया के टॉप टेन बिलियनर्स की लिस्ट में आ गए हैं। तो कितने नंबर पे हैं दोस्तों? तो ये हैं नौवें नंबर पर और ये एशिया के सबसे अमीर भी व्यक्ति हैं। ओके दोस्तों, अब देखिए इनकी कुल संपत्ति कितनी है? तो 20 जून 2020 तक दोस्तों इनकी कुल संपत्ति है 64.8 बिलियन डॉलर की इनकी संपत्ति है। ठीक है दोस्तों, अब हमने इनके बारे में देखा। अब हम देखेंगे सबसे अमीर जो व्यक्ति हैं जेफ बेजोस, इनकी संपत्ति टोटल कितनी है? तो दोस्तों इनकी संपत्ति है टोटल 160 बिलियन डॉलर के, के रूप में दोस्तों, और इसलिए नंबर वन है। तो नंबर टू कौन है? तो नंबर टू है दोस्तों बिल गेट्स। ठीक है, इनकी संपत्ति कितनी है? तो इनकी संपत्ति है 102 बिलियन डॉलर।
ठीक है दोस्तों, और तीन नंबर पे कौन है? तीन नंबर पे है मार्क जकरबर्ग और इनकी संपत्ति है 19.6 बिलियन डॉलर की दोस्तों इनकी संपत्ति है टोटल। ठीक है, मुकेश अंबानी नौ नंबर पर सबसे अमीर है जेफ बेजोस। दोस्तों आप इसको इतना याद करना है। ओके, अगला प्रश्न तीन नंबर के लिए, भारत कब संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता करेगा? दोस्तों ये अध्यक्षता करेगा भारत अगले साल यानी कि अगस्त 2021 यानी कि एक महीने के लिए अध्यक्षता करेगा किसकी? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की। दोस्तों अब देखिए हाल ही में हमें पता है कि नया सत्र एक जनवरी 2021 से शुरू हो रहा है, उसके लिए भारत, नॉर्वे, आयरलैंड, मेक्सिको और केन्या को दोस्तों शामिल किया गया है इसके अस्थायी सदस्यों के रूप में। दोस्तों अब देखिए ऐसा है कि जितने भी इसके सदस्य होते हैं, टोटल सदस्य हैं पंद्रह, वो बारी बारी से एक एक महीने के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता करते हैं और उसी में नंबर आएगा भारत अगले साल अगस्त 2021 में। अब देखिए ये अध्यक्षता की जाती है, इसको चुना कैसे जाता है? तो अंग्रेजी के अल्फाबेट के अनुसार इसकी गिनती की जाती है, इसको चुना जाता है दोस्तों। ठीक है, और इसके हिसाब से भारत कब नंबर आएगा? तो अगले साल 2021 में भारत का नंबर आएगा दोस्तों। अब देखिए जो अगले साल जो चालू हो रहा है सत्र, उसमें सबसे पहले कौन सा देश अध्यक्षता करेगा दोस्तों? तो अध्यक्षता करेगा ट्यूनेशिया, फिर है यूके, यूएस, वियतनाम, चीन, Estonia, France, Bharat, Ireland, Kenya, Mexico, Niger. दोस्तों ये देश करेंगे और बारी बारी से फिर ये दोबारा करेंगे। ओके दोस्तों, भारत को कितने साल के चुना गया? दो सालों के लिए आपको याद करना है। ठीक है, अब हम देखते हैं यूनाइटेड नेशन यानी कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के बारे में। दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी 26 जून 1945 को। Headquarter New York city, membership country है एक सौ अंठानवे तथा इसमें कितने भाषा में काम होता है? तो छह भाषा में। कौन सी है? Arabic, Chinese, English, French, Russian और स्पेनिश। दोस्तों इसमें स्थायी सदस्य हैं पांच, कौन कौन से? अमेरिका, रसिया, चीन, ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस और अस्थायी सदस्य दस और टोटल सदस्य हो गए कितने? पंद्रह। ओके, तथा यूनाइटेड नेशन के प्रेसिडेंट के सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुटेरेस। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को दोस्तों रोज देखते होंगे तो आपको सारे सारे तथ्य अब तक याद हो गए होंगे। ओके, अगला, भारत की पहली डेढ़ सौ बिलियन डॉलर की कंपनी कौन सी बन गई? ये बन गई ऑप्शन नंबर यानी कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अब देखिए दोस्तों ये हुआ कैसे? तो दोस्तों जब इसकी शेयर की कीमत में 6.23% की बढ़ोतरी हुई, उछाल आया। ठीक है, अब देखिए इसकी शेयर की कीमत कितनी हो गई है, तो सत्रह सौ उनसठ रुपये दोस्तों शेयर की कीमत होगी और उस पर बंद हो गया। तब ये भारत की सबसे बड़ी कंपनी बन गई, यानी कि पहली डेढ़ सौ बिलियन को पार करने वाली कंपनी बन गई है दोस्तों। ठीक है, अब देखिए इसका बाजार में टोटल कितना, अगर इसको भारतीय रुपए में कन्वर्ट करेंगे डेढ़ सौ बिलियन को तो कितना हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा 11.15 लाख करोड़ रुपीस। कितना? 11.15 लाख करोड़ रुपीस इसकी कीमत हो जाएगी दोस्तों। अब देखिए जो रिलायंस इंडस्ट्रीज है इसके प्रेजेंट टाइम के अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तो अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक हैं मुकेश अंबानी। ओके, अगला प्रश्न पांच नंबर के लिए, National Institute of Public Finance and Policy यानी कि एन आई पी एफ पी के अध्यक्ष के रूप में कौन पदभार संभालेगा? तो ये संभालेंगे ऑप्शन नंबर बी यानी कि उर्जित पटेल दोस्तों। अब देखिए दोस्तों ये ये नाम सुना सुना ज़्यादा देखा देखा भी लग रहा है। कहाँ देखा हमने? तो जो हमारे नोट होते हैं जो उसके ऊपर इनके सिग्नेचर हुआ करते थे पहले, यानी कि ये पहले आरबीआई के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर भी रह चुके हैं तथा डिप्टी गवर्नर भी दोस्तों ये रह चुके हैं, जिन्होंने इस्तीफा दे दिया था 2018 में। ओके दोस्तों, 2018 में कब? तो 2018 के दिसंबर में इन्होंने इस्तीफा दे दिया था। अब देखिए दोस्तों ये किसका स्थान लेकर के अध्यक्ष बन जाएंगे एनआईपीएफपी का दोस्तों? तो स्थान लेंगे विजय केलकर का। ठीक है, किसका स्थान लेंगे? तो विजय केलकर का स्थान लेंगे, जो 1 नवंबर 2014 से एनआईपीएफपी के अध्यक्ष बने हुए थे। ओके दोस्तों, आप देखते हैं अगला प्रश्न 6 नंबर के लिए, विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस को किस दिन मनाया जाता है? दोस्तों ये मनाया जाता है हर साल ऑप्शन नंबर बी यानी कि 21 जून को विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस मनाया जाता है दोस्तों। अब देखिए ये मनाया क्यों जाता है? तो हाइड्रोग्राफर के काम और हाइड्रोग्राफी के महत्व को प्रचारित करने के लिए और ये लोगों के बीच में इसके प्रति जागरूकता पैदा करने के लिए इसको हर साल 21 जून को मनाया जाता रहा। अब देखिए इसको पहली बार कब मनाया गया था? तो इसको पहली बार मनाया गया था 2006 में और तब से इसको मनाया जाता रहा है। ठीक है, इसको मनाता कौन है? तो इसको मनाता है इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन। कौन? इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन इसको हर साल मनाता है। अब देखिए अब की बार यानी कि विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस 2020 का विषय क्या है? कि विषय में दोस्तों ज्यादा पूछा जाता है, तो विषय है hydrography in bending autonomous technology. एक बार सुनिए, hydrography in bending autonomous technologies इसका अब की बार का विषय है दोस्तों। ठीक है, इसको मनाया जाता है हर साल 21 जून को। ओके, और 21 जून को एक और दिवस ही मनाया जाता है जो जो हमने कल के वीडियो में देखा था, क्या मनाया जाता है? तो दोस्तों वो है इंटरनेशनल योगा डे, जो अब की बार छठवीं बार मनाया जा रहा है, छठी बार मनाया जा रहा है, इसको पहली बार 2015 में मनाया गया था। ओके, अगला प्रश्न, कर्नाटका बैंक ने कोविड 19 महामारी के दौरान उत्पन्न अनिश्चितताओं को कवर करने के लिए कितने रुपए का स्वास्थ्य बीमा शुरू किया है? तो शुरू किया गया ऑप्शन नंबर से यानी कि तीन सौ निन्यानवे रुपए का कर्नाटका बैंक की तरफ से आम आदमी के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए इस बीमा को चालू किया गया कोविड नाइन्टीन से महामारी के दौरान दोस्तों। अब देखिए इसके अंदर में तीन लाख तक की पॉलिसी की जाएगी और अगर कोई व्यक्ति अस्पताल से उसकी छुट्टी हो जाती है तो उसको तीन हजार रुपये दिए जाएंगे। अगर कोई व्यक्ति अगर सरकारी अस्पताल में और सेना के अस्पताल में अगर भर्ती होता है तो उसको इसके अलावा एक हजार रुपये की राशि और प्रदान की जाएगी दोस्तों, ठीक है। अब देखिए जो तीन सौ निन्यानवे रुपये का जो पॉलिसी है कितने दिनों के लिए है, तो एक सौ बीस दिनों के लिए ये पॉलिसी लॉन्च की गई है दोस्तों। अब देखिए कितने से कितने आयु वर्ग तक के व्यक्ति इसमें आ सकते हैं, तो 18 से लेकर के पैंसठ आयु वर्ग तक के इसमें व्यक्ति को रखा गया है दोस्तों, ठीक है। हमने देखा इस प्रश्न को और दोस्तों इसको आप याद कर लीजिएगा। अब हम देखेंगे अगला प्रश्न, किस किस केंद्रीय मंत्री ने खनन और खनिज क्षेत्र में अनुसंधान और विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से एक पोर्टल सत्यभामा के शुभारंभ की घोषणा की? दोस्तों इसको चालू किया ऑप्शन नंबर से यानी कि प्रहलाद जोशी। जो प्रहलाद जोशी हैं ये कौन है दोस्तों? ये भारत के प्रेजेंट टाइम के केंद्रीय खनन मंत्री हैं जिन्होंने इसको लॉन्च किया दोस्तों। अब देखिए इसको बनाया किसने, इस जो पोर्टल है इसको बनाया किसने दोस्तों? तो इसको बनाया है राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र और सूचना विज्ञान प्रभाग द्वारा दोस्तों इसको बनाया गया, उसको विकसित किया जाएगा और इसको कार्यान्वित में लाया भी जाएगा इनके ही तरफ से दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसमें किया क्या जाएगा, तो दोस्तों इसमें ऑनलाइन तरीके जो खनन की जाएगी उसकी जो ट्रांसपेरेंसी है उसको पूरे जनता के बीच में बताया जाएगा कितना खनन किया जा रहा है, किसके द्वारा और कहाँ कहाँ कौन सा सामान भेजा जाएगा, वो जनता को आसान तरीके से पता लग जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इस परियोजना के अंदर में किस और किसको व्यक्ति को रखा गया जो इसकी निगरानी करेगा, तो दोस्तों रखा गया है भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईटी खड़गपुर को इसके अंतर्गत में रखा गया है। ओके दोस्तों, अब हम देखेंगे अगला प्रश्न। हाल ही में प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और एएफसी सदस्य बीपीआर विट्ठल का निधन हो गया, वह किस वित्त आयोग के सदस्य थे? दोस्तों ये वित्त आयोग के सदस्य ऑप्शन नंबर बी यानी कि दसवें वित्त आयोग के सदस्य थे दोस्तों, ठीक है। अब देखिए ये क्या थे, तो ये एक अर्थशास्त्री थे और दोस्तों इनकी मृत्यु हुई कब, क्योंकि दोस्तों काफी बूढ़े हो गए थे तब इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। अब देखिए ये और कौन थे, ये 1950 बैच के एक पूर्व आईएएस अधिकारी थे तथा ये 1972 से लेकर के उन्नीस तक दोस्तों ये आंध्र प्रदेश सरकार के सचिव वित्त और योजना आयोग के रूप में इन्होंने पदभार ग्रहण किया था दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में दोस्तों मलावी और सूडान सरकारों की तरफ से राजकोषीय सलाहकार का भी इन्होंने काम करने का काम किया था दोस्तों, ठीक है। इनके बारे में देखा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट। अब हम देखेंगे जो हमने कल के वीडियो में प्रश्न पूछा था, क्या पूछा था? जयललिता के निवास को स्मारक में बदल दिया गया, उसका नाम क्या है दोस्तों? उसका नाम रखा गया ऑप्शन नंबर बी यानी कि वेदा निलयम उसका नाम रखा गया दोस्तों, ठीक है। इस प्रश्न का सही जवाब किसने दिया? तो सही जवाब दिया विजय कुमार, सोनी जायसवाल, पवन सिंह, मोनिका झाखड़, मयूरी भारद्वाज और कुणाल कुमार सिंह। इन सब दोस्तों ने इस प्रश्न का सही जवाब दिया है। अब हम देखेंगे आज का प्रश्न क्या है। मौसम विभाग अब पीओके के किस जगह का मौसम पूर्वानुमान जारी करेगा? दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आप दोस्तों इसका जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और इस प्रश्न से जुड़े हुए जितने भी तथ्य हो सकते हैं उसको भी आप लिखिएगा कमेंट बॉक्स में पूरे सही तरीके से दोस्तों, ठीक है। और आपसे अनुग्रह है दोस्तों कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाए, क्योंकि इस वीडियो के बारे में दोस्तों बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, समय लगता है और उस हिसाब से रिस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है दोस्तों। ओके, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने के लिए आपके जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप हैं वहाँ पर इसको शेयर कीजिए। अपना और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद, नमस्कार।